Hey everyone welcome back to our channel और कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। हम सब तो बढ़िया हैं। तो आज मैं जा रही थी बनाने चूरा मटर, जो कि वाराणसी का बहुत ही मशहूर चूरा मटर है और वहाँ बहुत अच्छा टेस्टी चूरा मटर मिलता है। तो मैं वहाँ की ऑथेंटिक रेसिपी आपसे शेयर करूँगी। तो मैं चलिए आपको बनाती हूँ और आपको दिखाती हूँ। बनाने से पहले मैं आपको इंग्रेडिएंट्स दिखा दूँ और क्वांटिटी बता दूँ कि मैंने कितना लिया हुआ है एंड फिर मैं आपको प्रोसेस
ये मैंने लिया हुआ है एक कप एक कप इन द सेंस कि ये डेढ़ सौ ग्राम मेरा चूड़ा है, जिसको मैंने दो पानी धुल लिया हुआ है, ताकि ये सोख कर हो के सॉफ्ट हो जाए। तो आप देख लीजिए तो इतने क्वांटिटी है एंड उतना ही मैंने मटर लिया हुआ है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा मटर डाल रही हूँ, क्योंकि निवी और मुझे मटर बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये ब्रेकफास्ट मैं अपने लिए और निवी के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैंने ज़्यादा मटर लिया हुआ है। यहाँ पे है आमचूर पाउडर आधा चम्मच और ये एक चम्मच, छोटा चम्मच गरम मसाला और ये भुने हुए काजू, एक चम्मच ये छोटी चम्मच चीनी है और यहाँ पे दो मिर्च मैंने स्लिट करके रखी है और ये है जीरा, जो हमें सामग्री रिक्वायर्ड है वो मैंने यहाँ पे सारी रख लिया। और अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि हम थोड़ा सा एक एक चम्मच हम इसमें, अगर आप बड़ा चम्मच दूध डाल रहे हैं तो एक बड़ा चम्मच दूध डालेंगे तो मेरा छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ तो दो चम्मच इसमें दूध ऐड करेंगे। इससे क्या होगा कि एक बहुत ही अच्छा टेक्सचर और टेस्ट आएगा। फिर यहीं पे हम ये आमचूर पाउडर मिला लेंगे। ये हमें कच्चा ही इन सब चीज़ों में मिला लेना है। यहाँ पे ये चीनी जो मैंने ली थी, ये भी मिला देंगे। अब यहीं पे इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। यहाँ पे मिक्स करने से ये फ़ायदा होगा कि चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएँगी और ये चूरे में फ्लेवर बढ़िया आ जाएगा। और फिर हम आगे चलेंगे पैन के पास। अब ये मिक्स कर दिया, जब तक हम बनाएँगे, चूरे में सब फ्लेवर ब्लेंड हो जाएगा। और जो खटास है ना, वो चूरे में बढ़िया से हर तरफ़ हो जाएगी। पैन में डालेंगे तो वो कहीं पे इधर एक जगह इकट्ठा हो जाएगा कहीं तो इवनली ब्लेंड नहीं होगा। तो अब आइए पैन के पास चलते हैं। तो यहाँ फ्लेम को ऑन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा टेबल मतलब एक बड़ा स्पून मैंने लिया हुआ है ऑलिव ऑयल। आप चाहें तो इसको कम्प्लीटली घी में बना सकते हैं, मस्टर्ड ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने लिया हुआ है ऑलिव ऑयल। जब ये तो ये मेरा पैन गर्म हो गया है, अब इसमें सबसे पहले मैं आधा चम्मच जीरा डालूँगी। तो जीरा क्रैकल हो जाएगा, इसमें डाल देंगे हरी मिर्च कटी हुई। क्या है तो इसमें अब हम ऐड कर देंगे ये मटर जो लिया था।
इसको मिक्स कर देंगे और अब ये, अब यहाँ पे हम थोड़ा सा, थोड़ा ही सॉल्ट ऐड करेंगे, बस थोड़ा सा, ताकि सॉल्ट जो है वो मटर में आ जाए। जो नमक है, मटर थोड़ा एब्जॉर्ब कर ले। अगर ज़्यादा डाल देंगे तो मटर में नमक तेज़ हो जाएगा तो हम नमक दो बैच में डालेंगे। एक तो हम अभी ऐड कर दिए हैं, मटर के अकॉर्डिंग हमारा जितना मटर का क्वांटिटी रहेगा, उसी, उसके अकॉर्डिंग हम नमक ऐड कर देंगे। और दूसरा बैच हम डालेंगे जब हम चूरा ऐड करेंगे उस समय। अब इसको हम लिड लगा करके सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। आप देख सकते हैं मेरा मटर हो चुका है। बीच में मैंने तीन चार बार खोल करके इसको पकाया है। और देख के देखिए पता चल रहा है कि हो गया है। और हाथ से भी देखिए देखिए बना रही हूँ तो मसल जा रहा है। तो हो गया है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम ये मसाला ऐड करके दस सेकेंड भून लेंगे। तो जब मसाला भून जाएगा, अब मेरा मसाला भून गया, अब और यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी ऐड करेंगे। बस ज़रा सा हल्दी ऐड करेंगे इसमें, बहुत ज़्यादा हल्दी का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। तो थोड़ा सा हल्दी ऐड कर दिया। अब इसको भी चार पाँच सेकेंड तक भूनेंगे, क्योंकि ऑयल में है तो सब जल्दी चीज़ें भुन जाएँगी। तो भुन गया, अब ऐड कर दूँगी मैं अपना इसमें चूरा, जिसमें मैंने अमचूर और चीनी। अब इसको हम तीन चार मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। और हाँ अब यहाँ पे हम थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे, क्योंकि हमने चूरे के अकॉर्डिंग नमक नहीं ऐड करा हुआ है। तो ज़रा सा अब जितना हमारा चूरा आएगा एज पर टेस्ट हम नमक ऐड कर लेंगे। इसमें मीठा नमक ही अच्छा लगता है तो ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा नमक आप नहीं डालिए। बाकी आप जितना खाते हैं उसके अकॉर्डिंगली डाल सकते हैं। तो अच्छे से इसको हम भून लेंगे। दो तीन मिनट लग जाएगा भूनने में तो इसको हम दो तीन मिनट तो कम से कम भूनेंगे ही। जितना अच्छा भूनेंगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा। तो भून देंगे और मैं भून लेती हूँ। इसमें और आप चाहें तो इसमें किशमिश भी ऐड कर सकते हैं। मैं सिर्फ़ काजू ऐड करूँगी, किशमिश नहीं ऐड करूँगी क्योंकि नीवी को किशमिश पसंद नहीं आती, इसीलिए नहीं ऐड करूँगी। और इसको अगर आप चाहें तो कम्प्लीटली घी में बना सकते हैं, आपके चॉइस पे डिपेंड करता है। आप जो प्रेफरेंस अगर सेहत को प्रेफर करते हैं तो ऑयल में बना सकते हैं। यहाँ मैं घी में इसलिए नहीं बनाई हूँ, नीवी को बहुत खांसी आ रही है और घी में बनाती तो नीवी की खांसी और बढ़ जाती। तो आप चाहें तो अगर बहुत पसंद हो तो आप घी में बनाइए और वैसे ये घी में ही बनता है, लेकिन हम लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपने हेल्थ के अकॉर्डिंग इसको मॉडिफाई कर लेते हैं।
तो ऑथेंटिक तो मैं मैं ऑथेंटिक ही बना रही थी, बस यहाँ पे मैंने घी की जगह ऑयल लिया हुआ है। तो आप इसको घी में बना सकते हैं। अब तो देखिए, ये हो चुका है मेरा चूरा मटर। आप इसको मीडियम फ्लेम पे ही पकाएँगे। जब चूरा ऐड करने के बाद मीडियम फ्लेम पे इसको भूनते रहेंगे। और मटर को तो सिम करके पका लीजिएगा तो जल्दी पक जाएगा। बाकी आपको जैसे कन्वीनियंट लगे। और अब इसमें धनिया डाल करके मैं 10-15 सेकेंड भून लूँगी, ताकि धनिया अच्छे से मिक्स हो जाए और फ्लेवर ब्लेंड हो जाए। तो ये वहाँ का ऑथेंटिक रेसिपी है और बहुत ही यमी लगता है। ठंडियों में तो आपके, आपको ऐसे भी मिलेगा, हर चाट स्टॉल पे तो होता ही है, होता ही है बनारस में। तो आप कभी बनारस विजिट करें तो देखें कि ये कितना बढ़िया बनता है वहाँ का और बहुत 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 ज़्यादा ही स्वादिष्ट रहता है। तो ये वहाँ का स्ट्रीट फ़ूड है बना वाराणसी का। अब देखिए डन है मेरा चूड़ा। तो हमारा वाराणसी का ठंडी का स्ट्रीट फ़ूड रेडी है। अब मैं आपको सर्व करती हूँ, दिखाती हूँ नीवी को। और ये काजू ऐड कर दिए मैंने। आप किशमिश भी ऐड कर लीजिए, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन नीवी को नहीं पसंद इसलिए मैंने नहीं ऐड करा है। तो आ, ये और एक मलइयो है जो वाराणसी में मिलता है और वो वहीं सिर्फ़ बनता है मलइयो, ओस में बनाया जाता है और वो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। चूरा मटर रेडी हो गया है नाश्ते के लिए और अब मैं और नीवी नाश्ता करेंगे और आप भी नाश्ता करिए हमारे साथ। और ये बहुत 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 ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। और जित जितना हो सके उतना इसको लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। भाई ये बनारस की ऑथेंटिक रेसिपी सबके पास तो पहुंचनी चाहिए ना, तो शेयर करेंगे तभी तो पहुंचेगी। तो ज़रूर ट्राई करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और फिर से मैं कह रही हूँ कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। एंड अगर आप चाहें कोई रेसिपी मुझसे सी देखना मेरी, बताना, बताइए मुझे कमेंट करके, तो मैं वो आपको बना के रेसिपी ज़रूर बताऊंगी। तो इसको ट्राई करिए और आप इसको खाइए बना करके और मुझे बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा। तब तक बाय बाय, टेक केयर। अब मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।